हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि यूपी पॉलिटेक्निक ऑड सेमेस्टर का एग्जाम 22 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, जिसका समय बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है। इसी के बीच डियर स्टूडेंट्स, आपके एग्जाम से रिलेटेड एक लेटेस्ट अपडेट, एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल करके सामने आ रही है और यह अपडेट आप देख पा रहे होंगे कि आज की ही है, 4 मार्च 2022 आप डेट यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो आइए देखते हैं डियर स्टूडेंट्स, इस नोटिस में क्या है और इसके माध्यम से क्या इंफॉर्मेशन दी जा रही है। प्रेषक का नाम लिखा है डियर स्टूडेंट्स, सचिव प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ, सेवा में प्रधानाचार्य निदेशक परिषद से संबंध समस्त राजकीय अनुदान निषेध की संस्थाएं। विषय क्या है? विषम सेमेस्टर परीक्षा, विशेष बैक पेपर परीक्षा एवं मल्टी पॉइंट क्रेडिट सिस्टम परीक्षा दिसंबर 2021 हेतु निर्धारित परीक्षा केंद्रों की सूची विषयक। मीन्स आप लोगों का सेंटर कहाँ जाएगा उसके आधार पर यह नोटिस जारी हुई। आइए देखते हैं इसमें और क्या कहा जा रहा है। महोदय, उपर्युक्त विषयक परिषद की आहूत परीक्षा समिति की बैठक दिनांक 3 मार्च 2022 के मध्य 3 में लिए गए निर्णय के अनुपालन में परिषद की विषम सेमेस्टर विशेष back paper multi point entry and credit system परीक्षा 2000 दिसंबर 2021 की लिखित परीक्षा दिनांक 22 मार्च 2022 से 2 अप्रैल 2022 के मध्य आयोजित किए जाने का निर्णय लिया गया है। उक्त परीक्षा का अद्यतन परीक्षा कार्यक्रम परिषद की वेबसाइट btup.ac.in पर प्रदर्शित है, जिसमें संस्थाओं द्वारा सूचित किए गए कतिपय संशोधन समायोजित किए गए हैं। अतः छात्र छात्राओं को अपने स्तर से अद्यतन परीक्षा कार्यक्रम के अनुसार परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए सूचित कराना सुनिश्चित करें। परीक्षा केंद्रों को परीक्षा समिति के अवलोकन उपरांत निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर दिनांक 22/3/2022 से 2 अप्रैल 2022 तक परीक्षा संपन्न कराई जानी है। परीक्षा केंद्रों की सूची संलग्न है, इसमें भी लगी है, मैं आपको बताता हूं। कृपया उपरोक्त निर्धारित परीक्षा केंद्रों की सूची परिषद की वेबसाइट btup.ac.in पर प्रसारित की जा रही है। सूच्य है कि प्रसारित किए परीक्षा केंद्रों की सूची को जांच लें एवं यह सुनिश्चित हो लें कि आपकी संस्था का परीक्षा केंद्र लगा है अथवा नहीं। ऐसी संस्थाओं हेतु जिनके छात्र छात्राएं उक्त परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हैं, जिसकी सूचना परिषद कार्यालय को तत्काल ईमेल, ठीक है, ईमेल नंबर यहाँ पर ईमेल आईडी दी गई है, पर सूचित करना सुनिश्चित करें। साथ ही यह भी निर्देशित किया जाता है कि परीक्षा से संबंधित समस्त औपचारिकताएं तैयारियां पूर्ण करना सुनिश्चित करें, जिससे परीक्षा निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर सुचारू रूप से संपन्न कराई जा सके। कार्य परीक्षा से संबंधित है जिसमें किसी प्रकार की शिथिलता ना बरती जाए तथा समयांतर्गत कार्यवाही पूर्ण कर ली जाए। तो डियर स्टूडेंट्स, आप देख पा रहे होंगे और आप समझ पा रहे होंगे कि ये जो अपडेट है ये आप सभी लोगों के परीक्षा केंद्र से रिलेटेड है कि आप सभी लोगों के एग्जाम का सेंटर कहाँ पर गया है, उसको जांच कर करके आपको वहाँ पर जा कर के अपना एग्जाम देना है। एग्जाम का जो शेड्यूल था वही था, बाकी आप टाइम टेबल जा करके ऑफिशियल वेबसाइट से फिर से डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिस्ट लगा दी गई कि किस कॉलेज का सेंटर कहाँ पर गया है, ठीक है। सब कुछ यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा। सेंटर का नाम क्या है, इंस्टीट्यूट का क्या नाम है, अलॉटेड इंस्टीट्यूट, आप देखिए यहाँ सेंटर नेम लिखा होगा, ठीक है, यहाँ कॉलेज कोड लिखा हुआ है, अलॉटेड इंस्टीट्यूट मतलब कौन सा इंस्टीट्यूट आपको अलॉट हुआ है। जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं गवर्नमेंट लेदर इंस्टीट्यूट आगरा है, तो गवर्नमेंट लेदर इंस्टीट्यूट आगरा मतलब यहाँ पर आप देखेंगे तो कहाँ पर इसका सेंटर गया है, ठीक है, वो सब चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है, सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। मतलब आपका कई सारे लोगों को हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सेंटर वहीं पर भी हो सकता है, ठीक है, और सेंटर चेंज भी हो सकता है। आप देखेंगे कुछ लोगों का सेंटर चेंज हुआ होगा, कुछ लोगों का शायद सेंटर चेंज नहीं हुआ होगा, जहां है वहीं आपका पेपर हो रहा होगा। तो जो कुछ भी है आप सभी लोग इसको अपना लिस्ट अच्छे से देख लीजिएगा। अभी इस लिस्ट को हम टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर देंगे। टेलीग्राम चैनल पर जा करके आप सभी लोग चेक कर सकते हैं कि आपके कॉलेज का जो सेंटर है वो कहाँ पर जा रहा है, उसके हिसाब से अपनी तैयारी बनाइए और वहाँ जा करके अपने एग्जाम को देने के लिए सुनिश्चित व्यवस्था बना लीजिए, जिससे आप सभी लोगों को किसी प्रकार की कोई समस्या डियर स्टूडेंट्स ना हो। ये बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है, बहुत ही जरूरी सूचना थी और अभी अभी ये अपडेट निकल करके आ रही है, इसलिए हमने सोचा कि आप सभी लोगों को ये अपडेट प्रोवाइड कराई जाए। अब यहाँ पर हमें हर एक कॉलेज का डियर स्टूडेंट्स चेक तो कर नहीं सकते हैं, अभी तुरंत तुरंत मैं इस लिस्ट को सेंड कर दे रहा हूँ टेलीग्राम पर, वहां पर जा करके आप सभी लोग आसानी से अपने कॉलेज को चेक कर सकते हैं कि आपका कॉलेज क्या का नाम आपको पता है, सेंटर कोड आप कोड आपको पता है, उसके हिसाब से आप देख पाएंगे कि आपका जो है कॉलेज कहाँ पर कैसे अलॉट हुआ है, वहां पर अपनी व्यवस्था आप लोग बना सकते हैं। टेलीग्राम चैनल अगर अभी आप तक अभी तक आप लोगों ने नहीं डाउनलोड किया है, मतलब नहीं ज्वाइन किया है, तो उसके लिए आप टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल करिए, उस पर आप लोग सर्च करिए DD Mathematical Solution, ठीक है, आपको वहां से आपका टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा और वहां से आप लोग उसको ज्वाइन कर लेंगे। वहां पर अभी मैं तुरंत इस पीडीएफ को सेंड कर दे रहा हूं, आप लोग अपना जो है वहां पर देख लीजिएगा। और हमारे ऐसे स्टूडेंट जिनका सेंटर उन्हीं के कॉलेज में है, वो एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बता देंगे कि सर हमारा जो है सेंटर वहीं है, तो ठीक रहेगा। वैसे सेंटर कहीं बाहर जाए या आपके ही कॉलेज में रहे, उससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है डियर स्टूडेंट्स, आपके लिए बेहतर होगा।
और अपनी पढ़ाई में डियर स्टूडेंट्स लग जाइए, क्योंकि इसी बीच में भी होली की छुट्टी भी पड़ने वाली है, उसमें आप लोग थोड़ा सा व्यस्त रहेंगे तो उस बीच आपकी पढ़ाई उतनी अच्छी नहीं हो पाएगी। इसलिए अपनी पढ़ाई को बेहतर तरीके से फोकस करना शुरू कर दीजिए। जितना जल्द से जल्द हो जाए हो सके अपने सिलेबस को कंप्लीट कर लीजिए और उतना बेहतर तरीके से अपनी प्रिपरेशन को करना स्टार्ट कर दीजिए, जिससे आपको आने वाले समय में किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। बाकी डियर स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।